स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel the English diary में और मैं हूं आपका दोस्त विजय। सबसे अच्छी खबर ये है कि इस वक्त सहायक अध्यापक एलटी यानी उत्तराखंड में सरकारी शिक्षक बनने का एक सबसे सुनहरा मौका इस चुनावी समय से जस्ट पहले आपको मिल चुका है। सहायक अध्यापक एलटी कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल की जो वैकेंसी है, आज उसका नोटिफिकेशन uksssc ने जारी कर दिया है। 14 मार्च आज की तारीख है और यहाँ पर सारी डेट्स आपको दी जा चुकी है, जिसमें कि विज्ञापन प्रकाशन 14 मार्च, ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि 22 मार्च से शुरू हो जाएगी और अंतिम तिथि है 12 अप्रैल को। ऑनलाइन आवेदन पत्र में संशोधन करने की तिथि 16 अप्रैल से 18 अप्रैल तक और लिखित परीक्षा की अनुमानित तिथि जो है वो जुलाई का महीना बताया गया है। यानी आपके पास अप्रैल, मई, जून तीन महीने ऐसे हैं जहां आप तैयारी भी कर सकते हैं और फॉर्म भर सकते हैं। और आगे देखते हैं इसमें कितने नंबर्स ऑफ वैकेंसी आई है। टोटल 1544 जो है नंबर्स ऑफ वैकेंसी है विभिन्न विषयों की। आप uksssc के ऑफिशियल साइट पे जाके इसका नोटिफिकेशन देख सकते हैं, वरना वीडियो में मैं आपको दिखाई रहा हूँ। अब यहाँ पर देखिए बच्चों, जो आ, जितने भी अभ्यर्थी हैं उन्हें मैं बता दूं कि पोस्ट किस हिसाब से हैं। जैसे सहायक अध्यापक एलटी गढ़वाल मंडल के 60%, 60% जो लिखा है इसका मतलब ये है ये सीधी भर्ती के लिए है, और 10% जहां पर लिखा होगा इसका मतलब वो प्राइमरी में जो लोग हैं, जितने टीचर्स हैं, उनकी डिपार्टमेंटल वैकेंसी होती है 10% में। तो 60% सीधी भर्ती का मतलब ये है जो आप सभी लोगों के लिए खुली जो है सीट्स हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले दिया हुआ है हिंदी के लिए। हिंदी में यहाँ पर विभिन्न प्रकार से सीट्स दी हुई है, मैं एक दो के समझा दूंगा जिससे कि आपको समझ में आए। हिंदी में सहायक अध्यापक हिंदी में जो है अलग-अलग कैटेगरी वाइज अलग-अलग नंबर ऑफ वैकेंसीज है। जैसे अनुसूचित जाति में एससी की 18 पोस्ट हैं जिनमें से 6 महिलाओं की हैं, और उसी तरह से अनुसूचित जनजाति की 3 हैं जिसमें से एक महिला की है, और इसी तरह से ओबीसी में 13 पोस्टें हैं, 4 महिलाओं की हैं। इसी तरह से ईडब्ल्यूएस में 9 पोस्टें हैं, 2 महिलाओं की हैं। सामान्य में 50 सीटें हैं हिंदी में और महिलाओं के लिए 15 सीटें हैं। टोटल 93 जो हैं सीट्स हैं रिक्त, जिसमें महिलाओं के लिए 28 हैं। इसी तरह से जो स्वतंत्रता संग्रामी हैं उनके लिए एक पोस्ट है, भूतपूर्व सैनिकों के लिए 5 है, अनाथ के लिए 5 है जो कि ऑर्फन में आते हैं, दिव्यांग के लिए 4 हैं। तो अलग-अलग कैटेगरीज के हिसाब से पोस्ट यहाँ पर काउंट होती है। इसी तरह इंग्लिश में भी अनुसूचित जाति के लिए 16 है मेल के लिए और 5 है फीमेल के लिए, और यहाँ पर एसटी के लिए 3 है और विमेंस के लिए 1 है, ओबीसी के लिए 11 है और, अ, विमेंस के लिए 3 है, ईडब्ल्यूएस के लिए 8 है और जो है ईडब्ल्यूएस वुमेन के लिए 2 है, और जो अनरिजर्व कैटेगरी है यानी जनरल कास्ट है उनके लिए 43 सीट्स हैं और जिसमें वुमेंस के लिए 13 सीटें हैं। ये गढ़वाल मंडल का अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ नीचे आप जैसे ही आगे जाएंगे अलग-अलग विषयों में तो फिर आपको कुमाऊं मंडल का भी इसमें अलग से दिखेगा। आगे जाके जब आप थोड़ा नीचे जाएंगे और स्क्रॉल करते रहेंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर 10% वाला जो मैंने अभी आपको बताया ये डिपार्टमेंटल है, यानी प्राइमरी के जो शिक्षक एलटी की भर्ती में फॉर्म जो है आवेदन कर सकते हैं उनके लिए है 10% वाला। अब इसके आगे देखिए, इसके आगे इसमें अगर हम नीचे को जाते रहेंगे तो ये देखिए अब आ गया कुमाऊं मंडल में। तो ये तो हम अभी तक गढ़वाल की देख रहे थे, अब कुमाऊं मंडल में जो वैकेंसी है वो इस प्रकार से है। इसमें हिंदी में एससी के 13 पोस्टें हैं जिसमें कि वुमेंस की 4, एसटी की 2 पोस्टें हैं जिनमें वुमेन की 1, ओबीसी की 10 हैं जिनमें वुमेन की 3, ईडब्ल्यूएस की 7 हैं जिसमें वुमेन की 2 हैं और अनरिजर्व की 38 हैं जिनमें कि 10 जो है वो उत्तराखंड महिला की है। इसी तरह इंग्लिश में भी यहाँ पर आपको दिखा दूँ कि एससी की मेल्स की 10 है और थर्टीन जो सॉरी थ्री जो है वो फीमेल की हैं, एसटी की 2 है, 1 विमेंस की हैं, ओबी ओबीसी की 7 हैं जिसमें से 2 वुमेंस की है, ईडब्ल्यूएस में 5 हैं जो कि 1 वुमेंस की है और जनरल में 31 है जो कि 9 जिनमें वुमेन की हैं। तो यहाँ पर इंग्लिश सब्जेक्ट का मैं बताऊंगा क्योंकि मेरा भी लास्ट ईयर इंग्लिश सब्जेक्ट ही रहा था। तो इंग्लिश सब्जेक्ट में जो एससी कैंडिडेट्स के लिए 10 पोस्टें हैं और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 31 पोस्टें हैं। अब आप इन पोस्ट को ऊपर वाली पोस्ट के साथ ऐड करके देख लें कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी कितनी है। अब हम फॉर एग्जांपल मान लेते हैं जो यहाँ पर सबसे पहले एससी का दिया हुआ है मेल का, तो 10 पोस्ट जो है कुमाऊं मंडल की दी हुई है और इसी तरह से अगर हम ऊपर जाके देखेंगे कि गढ़वाल मंडल में कितनी दी हुई है, तो गढ़वाल मंडल में यहाँ पर दी हुई है 16। तो यानी 10 प्लस 16 आप करोगे तो 26 जो है टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी है इंग्लिश सब्जेक्ट की मेल्स के लिए, यानी एससी कैटेगरी में, ठीक है। इसी तरह से अगर आप नीचे जर्नल का देखेंगे अनरिजर्व कैटेगरी का, तो अनरिजर्व कैटेगरी की 50 जो है वो गढ़वाल मंडल में, सॉरी इंग्लिश वाले में 43 गढ़वाल मंडल में है। और यहाँ अगर हम कुमाऊं मंडल में देखें तो नीचे आपको दिखेगा कि कुमाऊं मंडल में जो है 60% में इंग्लिश जो है इंग्लिश में थर्टी वन है। तो लगभग 43 प्लस 31 को आप ऐड करेंगे तो जितना आएगा उतने नंबर ऑफ वैकेंसीज़ हैं। तो इसी तरह से एक अच्छा ठीक ठाक इसमें पोस्टें हम कह सकते हैं और विभिन्न विषयों पर यहाँ पर आई हुई है, इसकी अर्हता नीचे लिखी हुई है। आप देख सकते हैं कि क्या-क्या जो है इसमें आपकी, आपके लिए क्या-क्या चीज़ें मांगी गई है। नॉर्मली बीएड और टीटी सेकंड पास होना ज़रूरी होता है और बाकी तो इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। हाँ, इस बार ज़रूर यह है कि कला विषय के लिए अनिवार्य रूप से बीएड को मान लिया गया है कि बीएड अब अनिवार्य हो चुका है कला विषय के शिक्षक बनने के लिए। लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा जो ख़ास चीज़ है वो ये है अभ्यर्थियों के लिए कि एलटी का सिलेबस बदल चुका है। जी हाँ, एलटी जो है इस साल एलटी का जो नया सिलेबस जो कि नई नियमावली बीच में आई थी वो जो है अब आपको जो परीक्षा आप देंगे वो नई नियमावली के अनुसार देंगे।
अब देखिए नई नियमावली में क्या है, यहाँ पर पार्ट वन में इन्होंने दिया हुआ है, यहाँ लिखा भी हुआ है, देखिए पार्ट वन ए करके सेक्शंस दिए हुए हैं। तो इसमें syllabus for the post of assistant teacher LT grade, academic aptitude common to all subject, यानी सभी विषयों के लिए ये एकेडमिक एप्टीट्यूड ज़रूरी रहेगा, ये इनके कहने का अर्थ है, ठीक है। तो यानी जो भी आपके विषय हैं सभी के लिए जो है आ, ये आपको पढ़ना पड़ेगा ये सिलेबस आपका। जैसे कि यूनिट फर्स्ट में इसमें education and philosophy, relationship between education and philosophy, contribution of various philosophies of education, इसमें नेचुरलिज्म, प्रैग्मेटिज्म, आगे इस तरह से आइडियलिज्म, इस तरह से सारी जितने टॉपिक्स दिए हुए हैं ये आपको कवर करने पड़ेंगे, जो कि आपने बीएड के ड्यूरेशन में ज़रूर पढ़े होंगे, है ना। उसके बाद जो पार्ट टू है, यूनिट टू इसमें है, उसमें child development, personality type, theories and role of teachers in personality development, intelligence, concept theories and measurement, इस तरह से ये टॉपिक्स भी आपको यूनिट टू में पढ़ने पड़ेंगे। उसके बाद अब जब थर्ड यूनिट में जाएंगे तो थर्ड यूनिट में आपको educational technology, types of hardware, software systems, analysis, teaching, phases of teaching, levels of teaching, theories teaching, models of teaching, ये सब कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। बहुत लंबा चौड़ा सिलेबस है जो कि आपको कवर करना है। उसके बाद यूनिट फोर्थ में आपको एजुकेशन ऑफ द गिफ्ट, यहाँ पर ये सारी चीज़ें भी आपको पढ़नी पड़ेंगी। अब मैं पूरा इसको पढ़ने लगा क्योंकि समय काफ़ी लग जाएगा। तो देखिए यहाँ पर यूनिट फिफ्थ है आपकी। यूनिट फिफ्थ के बाद यहाँ पर यानी पांच ऐसी यूनिट है जिसमें आपका चाइल्डहुड के साथ साथ जो आपके जितने भी आपने बीएड के ड्यूरेशन में पढ़ा था वो सब कुछ इसमें पूछा जाना है, ठीक है। फिलॉसफी होगी या फिर चाइल्डहुड डेवलपमेंट है, या फिर आपने उसके अलावा जितनी भी IT वगैरह जो पढ़ी होगी कि किस तरह से सूचना प्रौद्योगिकी अब एजुकेशन में काम करी, वो सारी चीज़ें। ये आपका था क्या पार्ट वन, यानी पार्ट वन में जो है आपको ये कॉमन सभी लोगों को देना है। तो ये मान के चलिए कि 25 मार्क्स का आपका पार्ट वन जो यहाँ पर दिया हुआ था, जिस सिलेबस को अभी मैं पढ़ रहा था, ये पूछा जाएगा। इसके बाद 25 मार्क्स का आपसे पूछा जाएगा ये चीज़, जो कि क्या है, syllabus for the post of assistant LT teacher, part two, reasoning test and general knowledge common to all subject. तो यानी रीजनिंग और जनरल नॉलेज को मिला के, जैसे कि यहाँ नॉन वर्बल एबिलिटी टेस्ट है, series counting of figures, classification, ये सारी चीज़ें हैं। फिर वर्बल एबिलिटी टेस्ट भी है इसमें। इसके बाद जनरल नॉलेज भी है उत्तराखंड से related, state profile, historical background, biodiversity, population, ancient medieval and modern Uttarakhand. तो ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। यानी कहने का मतलब यह है 25 मार्क्स का आपसे जनरल नॉलेज और इसके साथ रीजनिंग चीज़ें, सॉरी जनरल नॉलेज और रीजनिंग मैथमेटिक्स पूछा जाएगा। और 25 मार्क्स में आपसे जहाँ पर आपका टीचिंग से रिलेटेड चीज़ें हैं या फिर आपने जो फिलॉसफी वगैरह पढ़ी है बीएड के ड्यूरेशन में, वो पूछा जाएगा। तो 25 25 हो गया 50, और 50 मार्क्स का पूछा जाएगा पर्टिकुलर आपका सब्जेक्ट।
लेकिन एक चीज़ बहुत ख़ास इस बार है, जैसे कि मैं इंग्लिश विषय से समझ पा रहा हूँ कि इन्होंने कोर्स को बड़े डिटेल में समझाया हुआ है। इससे पहले ऐसा नहीं होता था, इस बार अच्छे से समझाया हुआ कि इंग्लिश ग्रामर में क्या-क्या पूछा जाएगा, जैसे कि parts of speech, tenses, article, preposition, subject verb agreement, transformation of sentence, English language में क्या-क्या पूछा जाएगा, लिटरेरी फॉर्म्स एंड मूवमेंट्स में क्या पूछा जाएगा, ड्रामा में अगर पूछा जाएगा तो फिर क्या पूछा जाएगा। जैसे पहले केवल ड्रामा लिखा होता था, लेकिन यहाँ पर अब इस बार पूरा समझाया हुआ है कि ड्रामा में शेक्सपियरियन कॉमेडीज़ को पूछा जाएगा, जैसे ट्वेल्थ नाइट और एज you like it को बोला गया है। शेक्सपियरियन ट्रेजिडीज़ ओथेलो और मैकबेथ के बारे में पूछा जाएगा। जीबी शॉ की आर्म्स एंड मैन पूछी जाएगी। गिरीश कर्नाड की तुगलक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जे एम सेंच की राइडर्स टू the सी पूछी जाएगी। इसी तरह पोइट्री में इन्होंने बिल्कुल राइटर्स को बताया हुआ है, जैसे John Donne, Alexander Pope, William Shakespeare, John Keats, Alfred Tennyson, Robert Browning, T S Eliot, Y B Yeats. तो पूरे डिटेल में बताया हुआ है एक एक राइटर के बारे में कि उससे रिलेटेड आपसे क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे कि इंडियन इंग्लिश पोइट्री है, निज़ीम एजिकिल, ए के रामानुजन, सरोजनी नायडू, कमला दास, ये सारी चीज़ें। उसके बाद फिक्शन प्रोज से Charles Dickens, Virginia Woolf, Thomas Hard Hardy, Francis Bacon, Joseph Addison, Charles Lamb, William Hazlitt, ये सारे डिटेल में बताए हुए हैं। यानी आप इनको एकदम पर्टिकुलरली उस टॉपिक में जाके और केवल उन्हीं चीज़ों को पढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं पढ़ना है। लेकिन कहने का मतलब ये है कि आपके पास डिटेल में तो पढ़ना है, लेकिन कहने का मतलब ये है कि आपको सारी सिलेबस को पूरा डिटेल में यहाँ समझाया हुआ है, जो कि पिछले सालों के एग्ज़ाम में नहीं होता था। लेकिन बच्चों इस साल जो ख़ास बात यही आप लोगों के लिए रहेगी कि आपको 50 नंबर में जो है सारी चीज़ें पढ़नी है और 50 मार्क्स का जो है आपका पर्टिकुलर सब्जेक्ट पूछा जाएगा। वैसे तो देखा जाए तो कंपटीशन के लेवल पे आजकल सभी कैंडिडेट सभी विषयों को वरीयता देते हैं पढ़ने में और उनके लिए अच्छा भी है, लेकिन जो पर्टिकुलरली सब्जेक्ट्स को परफेक्ट करने में लगे थे उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पर आ, समस्या का आ, सामना उन्हें करना पड़ सकता है। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, तीन महीने का टाइम है, आप सिलेबस को कवर कीजिए। आपको 25 25 को डिवाइड करते हुए यहाँ पर 50 मार्क्स का वो प्रिपेयर करना है और 50 मार्क्स का अपना सब्जेक्ट प्रिपेयर करना है। और मैं बस इतना ही कहूँगा कि ऑल the very best. और इंग्लिश सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी कैंडिडेट्स हों वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर अपनी रिस्पांस लिख सकते हैं। जो भी राइटर से रिलेटेड उन्हें नोट्स चाहिए या वो चाहते हैं कि उनको मैं अपने पुराने एक्सपीरियंस को जो है उनके सामने लाऊं, उनके सामने राइटर्स बाय राइटर्स उनको चीज़ें समझाऊं, जिससे कि एलटी एग्ज़ाम को क्रैक करने में इंग्लिश लिटरेचर के जो साइड है वहाँ से उनको फ़ायदा हो जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर करें ताकि सभी कैंडिडेट्स को पता चल जाए कि वैकेंसी आ चुकी है और कितने नंबर्स ऑफ वैकेंसी है, क्या-क्या सिलेबस में चेंजेस हुए हैं। तो thank you so much for watching this video.